सुप्रभात बच्चों, मैं हृषिकेश भगत पुनः एक बार आप सबों के बीच अपना ऑनलाइन क्लासेस लेकर के उपस्थित हुआ हूँ। बच्चों, मैं आज आप सभी को हिंदी व्याकरण से संबंधित पाठ विशेषण की सोदाहरण, व्याख्या, परिभाषा, विभेद आदि को बताने के लिए आप सबों के बीच उपस्थित हुआ हूँ। व्याकरण में विशेषण का काफ़ी बड़ा महत्व है। व्याकरण को अच्छी और सरल तरीका से समझने के लिए व्याकरण के सारे शैलियों का जानना नितांत प्रयोजनीय है। बच्चे देखिए, उपरोक्त चित्र अनुसार दिखाया जा रहा है कि एक सड़क किनारे एक फल वाले जो है ना स्वादिष्ट और रसीले आम बेच रहे हैं। तो बच्चे इन सारे तथ्यों को लेकर के कि विशेषण किसे कहते हैं, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के रंग, स्वभाव, गुण, अवस्था, दोष, आकार, स्थिति, निश्चय, प्रकार को बताने वाले ये बातें विशेषता कहलाती है और इन विशेषताओं को बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। ये विशेषण जिनकी विशेषता बताते हैं वे सभी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषताएं होती है। अतः हम कह सकते हैं जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। विशेष विशेषण शब्द जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं वे विशेष कहलाते हैं। जैसे काली बिल्ली, इसमें बिल्ली शब्द विशेष है। अन्य उदाहरण के तौर पर कह सकते हैं विशेषण विशेष, जैसे बड़े विशेषण है और विशेष है भाई, शरारती विशेषण है, बिल्ली विशेष। इसी प्रकार है ना, नटखट विशेषण है, बालक विशेष है, गंदा विशेषण है, पानी विशेष है, छोटी छोटी विशेषण है, नाव विशेष है। विशेषण के चार भेद होते हैं बच्चे। विशेषण के भेद के बारे में देखिए मैं दिखा प्रदर्शित कर रहा हूँ। गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, सर्वनामिक या सांकेतिक विशेषण। अब बच्चे इसे सोदाहरण प्रस्तुत करते हैं। गुणवाचक विशेषण, जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के गुण, दोष, स्वभाव, रंग और आकार आदि को बताते हैं वे गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे मेरे पास सुंदर गुड़िया है, गुड़िया में लाल फ्रॉक पहना है, तो वाक्यों में रंगीन शब्द जो दिखाया गया वो आपका विशेषण है। कुछ अन्य गुणवाचक विशेषण जैसे मोटा, पतला, गोरा, काला, ऊंचा, नीचा, अच्छा, बुरा, वीर, कायर, बहादुर, कमजोर।
बीमार, स्वस्थ, सही, गलत, गोल, लंबा और सभी रंगों के नाम। अब आते हैं बच्चे संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं। जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या की जानकारी देते हैं वे संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे दो लड़के पतंग उड़ा रहे हैं, आकाश में एक चिड़िया उड़ रही है। तो इसमें वाक्यों में जो रंगीन शब्द दिखाया गया है ये संख्यावाचक विशेषण के तौर पर उदाहरण प्रस्तुत कर रहे हैं। कुछ अन्य संख्यावाचक विशेषण जैसे कुछ, दो, पाँच, सात, आठ आदि सभी संख्याएं पहला, दूसरा, चौथा, छठा, ग्यारहवा आदि सभी क्रमवाचक शब्द हैं। अब बच्चे आते हैं परिमाणवाचक विशेषण। जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के परिमाण, मात्रा, क्वांटिटी या माप तोल के बारे में जानकारी देते हैं वे परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे घर के पर्दों के लिए 20 मीटर कपड़ा दीजिए, अगर हो तो दो दर्जन पर्दों के छल्ले भी देना। वाक्यों में जो रंगीन शब्द दिखाया जा रहा है ये परिमाण बता रहा है, मात्रा का ज्ञान करा रहे हैं, इसीलिए ये परिमाणवाचक विशेषण है। कुछ अन्य परिमाणवाचक विशेषण जैसे चार लीटर, दस किलोग्राम, दो के तोला, पाँच टन, कुछ किलोमीटर, ये सारे आदि कुछ ना कुछ परिमाण बता रहे थे। अब आते हैं अंतिम जो है ना बच्चे, सर्वनामिक विशेषण या सांकेतिक विशेषण। सर्वनाम शब्द संज्ञा के पहले लगकर उसकी विशेषता के बारे में बताते हैं तो उन्हें सर्वनामिक या सांकेतिक विशेषण कहते हैं। जैसे यह माली बड़ा अच्छा है, इसी बगीचे में काला गुलाब है। इन वाक्यों में प्रस्तुत रंगीन शब्दों को सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। कुछ अन्य सर्वनामिक विशेषण जैसे यह पर्वत, वे बच्चे, यह गाड़ी, उस तालाब, तुम्हारी बेटी, आप लोग आदि। तो बच्चे याद रखने के तौर पर आप इसे नोट करके रख लीजिए अपने उत्तर पुस्तिका में। संज्ञा या सर्वनाम के शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। विशेषण जिन शब्दों के विशेषता बताते हैं वे विशेष कहलाते हैं। विशेषण चार प्रकार के होते हैं: गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और सर्वनामिक या सांकेतिक विशेषण। तो बच्चे मेरे द्वारा जो भी ये सारे चीज़ प्रस्तुत किया गया है इसे आप अच्छी तरह से अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लेंगे और लिख लेने के साथ साथ क्रमवार इसे दो चार बार पढ़ करके इसे याद कर लेंगे और इसे समझने का प्रयास करेंगे। बच्चे वीडियो देखने के दरमियान इसे स्किप या जंप नहीं करेंगे। धन्यवाद बच्चे, फिर मिलते हैं अगले क्लास में।